हेलो स्टूडेंट, मैं SHIVAM RAJAWAT अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे। बच्चों, एक आज बहुत शानदार चैप्टर लेके हम आ रहे हैं, प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट। प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट में जो प्रीवियस ईयर में यूपी कांस्टेबल के एग्जाम हुए हैं, 2009 हो, 2013 हो, 2018 हो, 21 के मैंने अभी, अभी वाले नहीं लिए हैं, 21 के तो एसआई के थे, अभी जो 2023 वाला 24 वाला हुआ है उस, उस एग्जाम के इसलिए नहीं लिए क्योंकि हाल ही फिलहाल आपने दिए हैं। तो पिछले जो भी आए हैं यूपी कांस्टेबल में प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट के क्वेश्चन, लगभग 20-22 क्वेश्चन है, उनको मैं आज डिस्कस करूंगा। क्या अप्रोच रहेगी, कैसे आसानी से लगा सकते हैं, तो सब बताऊंगा। और इसके बाद एक क्लास में प्रॉफिट लॉस की और आपको रिकॉर्ड करूंगा, उस प्रॉफिट लॉस की क्लास में यूपीएसआई में जो क्वेश्चन आए थे उन सबको रख दूंगा, तो उससे फिर बाहर नहीं जाएगा। यूपी कांस्टेबल में क्या क्वेश्चन बना था वो भी अगर रिवाइज होता है तो वो भी आ जाएगा, और कांस्टेबल जो एसआई में क्वेश्चन बना था वो भी आप सीख जाओगे। तो चलो सीधे हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। एक बात मैं बस तुमको बताना चाहता हूं, वो बात आप देख लीजिए एक बार, क्या वो बात होती है, कुछ मतलब पॉइंट होते हैं उनको आप समझ लीजिए बेहतर तरीके से। देखो पहले तो आप ये समझो profit and loss की बात कर रहे हैं, प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट दोनों चैप्टर में आज एक साथ आपको पढ़ाऊंगा। प्रॉफिट लॉस में याद रखना प्रॉफिट कब होता है, जब आपका इन्वेस्ट जो है वो अधिक हो और रिटर्न जो है वो कम हो, तो उस कंडीशन पे प्रॉफिट होता है। लॉस कब होता है, तो जब इन्वेस्ट आपका जो है प्रॉफिट होता है जब इन्वेस्ट कम हो, मैं उल्टा लिख गया, अगर इन्वेस्ट कम है, पैसा आप कम लगाते हैं और रिटर्न आपको अधिक होता है तो उस कंडीशन में प्रॉफिट होता है। और अगर आपने पैसा, आपने पैसा अधिक लगाया और रिटर्न आपको कम हुआ तो उस कंडीशन में क्या हो जाता है, तो उस कंडीशन में लॉस हो जाता है। तो ये प्रॉफिट और लॉस की दो बातें होती हैं। प्रॉफिट निकालते कैसे हैं, तो याद रखना हमेशा एसपी माइनस सीपी निकालते हैं। लॉस कैसे निकालते हैं, तो सीपी माइनस का एसपी लिखते हैं, ठीक है। सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस, सीपी को क्या बोलते हैं, मैं यहां लिख देता हूं। सीपी जो होता है इसी को बोलते हैं क्रय मूल्य। क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य। इसी को बोलते हैं लागत मूल्य। क्या बोलते हैं, लागत मूल्य, इंग्लिश में कॉस्ट प्राइस बोलते हैं। इसी को बोलते हैं खरीदा गया मूल्य, जिस वस्तु, जिस मूल्य पर आप वस्तु को खरीदते हो। इसके बाद एक और बात करते हैं एसपी की। एसपी किसे बोलते हैं, तो इसे बोलते हैं विक्रय मूल्य। क्या बोलते हैं, और एसपी को बेचा गया मूल्य होता है, जिस मूल्य पर वस्तु को बेचा गया होता है। एसपी निकालते कैसे, याद रखना सीपी हमेशा और हमेशा 100% होता है। एसपी कितने परसेंट होता है, तो 100% में लाभ हमेशा पॉजिटिव होता है तो लाभ को जोड़ते हैं, या 100% में हानि को हमेशा और हमेशा घटाते हैं तो तुम्हारा एसपी आता है। ये दो बातें याद रखना, ठीक है, यही आपकी बातें आगे काम आएंगी। इसके बाद एक और बात है, यदि लाभ हानि रुपए में हो।
तो गणना सीपी पर करते हैं। इस बात से क्या तात्पर्य है? इस बात से तात्पर्य यह है, अगर कभी भी वैल्यू अंश और हर में लिखी जाए, किसमें लिखी जाएगी? अंश और हर में, तो हर जो होगा हमेशा सीपी होगा, अंश होगा या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा। ठीक, अब वहीं पे दूसरा पॉइंट है, यदि लाभ हानि मात्रा में हो या वस्तु में हो, किसमें हो? मात्रा में हो या वस्तु में हो, तो गणना एसपी पर करते हैं। किस पर करते हैं? एसपी पर। इस बात से क्या तात्पर्य है? तो हर में जो अंश और हर लिखेंगे, अंश और हर की वैल्यू लिखेंगे, तो हर में लिखेंगे बेची गई वस्तु या दी गई मात्रा लिख सकते हैं। जितनी मात्रा दोगे उसको हम अंश में लिखेंगे, इसी यहीं यहाँ पे बेची गई वस्तु लिखेंगे या दी गई मात्रा। क्लियर? और यहाँ पे क्या लिखेंगे? यहाँ पे जो लाभ होगा या जो हानि होगी, जनरली लाभ ही होता है, उसको लिखेंगे। क्लियर? चलो अब चलते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन पे अपने। इतनी बातें आपने समझ ली तो क्वेश्चन पे चलते हैं सीधे। एक दुकानदार एक किलोग्राम चाय के क्रय मूल्य के बराबर 950 ग्राम चाय बेचता है। देखो यहीं पे आ गई, यहाँ पे ग्राम की बात की गई है, इसका मतलब है कि ये लाभ हो रहा है वो मात्रा में हो रहा है। किसमें हो रहा है? मात्रा में। उसे देना कितना था? एक किलोग्राम देना था, इसका मतलब है एक हजार ग्राम देना था। उसने दिया कितना? तो दिया जो था वो दिया 950। एक किलोग्राम देना था, 950 दिया, तो लाभ कितने का लिया? तो आप कहोगे 50, 50 ग्राम का लाभ लिया। जब लाभ हानि मात्रा में होती है तो नीचे दी गई मात्रा लिखते हैं, और दिया कितना उसने? 950 ग्राम दिया। पर इंटू में और क्या करेंगे? इंटू में 100 करेंगे। बस अब यहाँ से आप कैलकुलेट कर लो, ग्राम से ग्राम कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, पांच से काटोगे उन्नीस, सौ बटे उन्नीस, पांच सही पांच बटे उन्नीस परसेंट आंसर आ जाएगा। पांच सही पांच बटे उन्नीस परसेंट का लाभ होगा, ऑप्शन नंबर। ठीक है, ये UPP कांस्टेबल 2013 में क्वेश्चन आया था। बिल्कुल आसान आसान क्वेश्चन है, आसानी के साथ ही करेंगे। देखो ये भी आया था UPP कांस्टेबल 2013 में ही क्वेश्चन आया था। क्या था? 250 रुपए प्रति पेंसिल की दर से बेचने पर, एक पेंसिल 250 रुपए की बेचता है तो विनोद को 110 रुपए का लाभ हो रहा है। किसको लाभ हो रहा है? विनोद को। तथा एक रुपए पचहत्तर पैसे की दर से बेचने पर पचपन रुपए की हानि होती है। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना। अगर, अगर विनोद क्या कर रहा है, दो सौ, दो रुपए, दो सौ पचास, दो रुपए पचास पैसे लिखो, यहाँ दो रुपए पचास पैसे होगा, चूंकि ये एक रुपए पचहत्तर पैसे, ये दो रुपए पचास पैसे, ठीक है, दो रुपए और ये पचास पैसे होगा।
दो रुपए पचास पैसे, मान लो दो रुपए पचास पैसे की एक पेंसिल बेच रहा है, हमने पेंसिल मान ली एक्स, टोटल कितनी एक्स पेंसिल है, इतनी बेच रहा है तो उसे लाभ कितने का हो रहा है, तो आप कहोगे एक सौ दस रुपए का लाभ हो रहा है, लाभ हो रहा है तो प्लस का है। अच्छा, इसी को जब वो बेच रहा है एक रुपए पचहत्तर पैसे की पेंसिल बेच रहा है, कितनी पेंसिल है, एक्स पेंसिल मानी तो एक्स पेंसिल है, तो उसे हानि हो रही कितने रुपए की, पचपन रुपए। अब देखो आप क्या करो, इसको इधर लेके आओ, उसको इधर लेके आओ, इधर लेके आओगे तो दो रुपए पचास पैसे लिखोगे एक्स में, माइनस में एक रुपए पचहत्तर पैसे इंटू में एक्स हो जाएगा बराबर में, ये तो पचपन माइनस का था ही, एक सौ दस है, वो काहे का हो जाएगा, तो आप कहोगे विनोद के पास पेंसिल पूछी एक सौ दस माइनस का कर देंगे, क्या कर देंगे, एक सौ दस माइनस का कर देंगे। यहाँ दो रुपये पचास पैसे से एक रुपये पचहत्तर पैसे को हम माइनस करेंगे, तो यहाँ माइनस करने पे बात हमारे पास आ रही वैल्यू कितनी, तो आप कहोगे पच्चीस पचास पचहत्तर दशमलव सात पाँच की वैल्यू आ रही, और इसको जोड़ो जरा एक रुपये, ये माइनस का है और एक प्लस का, ये माइनस का ही तो रहेगा, तो ये कितना बचेगा, पचहत्तर। कुछ हमें लग रहा है इस क्वेश्चन पे थोड़ा सा एरर है, मैं इस क्वेश्चन को एक बार चेक कर लूंगा, यहाँ पे देखना पड़ेगा एक बार क्या है इसको, अब ऐसे ही छोड़ दूं, इसका कॉन्सेप्ट ये, ये वैल्यू एक बार देखना पड़ेगा, दो रुपए दो सौ पचास पैसे तो नहीं है, ये एक बार नजर डालनी पड़ेगी, मैं अभी देख के सही करा दूं। ए ने एक वस्तु जिसका मूल्य पचास रुपए है, ए के पास एक वस्तु है उसका मूल्य कितना था, पचास रुपए, बी को बीस परसेंट के लाभ पर बेच दिया, बी ने वही वस्तु सी को पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेची, सी ने वही वस्तु चालीस परसेंट के लाभ पर डी को बेची, ए बी को बेच रहा है, बी सी को बेच रहा है, सी डी को बेच रहा है। तो हमेशा इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, पहले वाले का मूल्य लिखते हैं, लाभ होता है तो सौ में जोड़ते हैं, हानि होता है तो सौ में घटाते हैं। बी को बीस परसेंट के लाभ पर बेच रहा है तो हम लिखेंगे एक सौ बीस बटे सौ। बी सी को पच्चीस परसेंट के लाभ है, लाभ है तो सौ में जोड़ दिया एक सौ पच्चीस बटे सौ, और सी डी को कितने चालीस परसेंट के लाभ पे बेच रहा है तो एक सौ चालीस बटे। अब ये बाद में वाले का मूल्य आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो ये कैंसिल हुआ, एक जीरो से एक जीरो ये कैंसिल हो गया, पांच से काटोगे पांच दूनी दस आ जाएगा, दो से काटोगे यहाँ छह आ जाएगा, पच्चीस से काटेंगे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, पच्चीस चौको सौ होता है, इधर ये दो बचेगा और यहाँ कितना बचेगा तीन, फिर ये दो से चौदह को काट देंगे सात आ जाएगा, सात बना पैंतीस और पैंतीस का गुणा तीन में हम सीधे सीधे कर देंगे, तीन पच्चे पंद्रह का पाँच, तीन त्रिका नौ, एक दस, एक सौ पाँच आया। आंसर कितना है एक सौ। दो हजार तेरह में क्वेश्चन आया था यूपी कांस्टेबल दो हजार तेरह, ठीक है, ये सारे के सारे प्रीवियस है। एक व्यापारी ने दस कुंटल गेहूं एक हजार रुपए प्रति कुंटल की दर से खरीदे, ठीक है बढ़िया है, और आठ सही चार बटे पांच परसेंट की हानि पर बेचा, तो गेहूं का विक्रय मूल्य पूछा गया है। दस कुंटल गेहूं खरीदें, कितने कुंटल गेहूं खरीदें, दस कुंटल, और एक हजार रुपए प्रति कुंटल की दर से खरीदें, तो एक हजार प्रति कुंटल की दर से, तो टोटल अगर उसका सीपी पूछें कि टोटल सीपी बताओ, तो दस कुंटल खरीदें, एक हजार रुपए पर कुंटल की खरीद दर से खरीदें, तो खरीदे कितने के हैं, तो आप कहोगे दस हजार के खरीदें।
अच्छा, यहाँ हानि कितने की हो रही है? हानि हो रही आठ सही चार बटे पांच परसेंट की हानि। इसे हम पार्ट में बदलते हैं, तो सुनो जरा पार्ट में कैसे बदलेंगे। अटपन चालीस चार कितना हुआ, तो आप कहोगे चवालीस बटे पांच परसेंट है। परसेंट हटाने के लिए सौ का भाग देते हैं, चार से काटो ग्यारह और चार से काटो पच्चीस, तो ग्यारह बटे पच्चीस का गुणा पांच में कर देंगे, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। ये वाली वैल्यू हमेशा सीपी होती है और ये लाभ होता है या हानि, हानि हो रहा है। एक सौ पच्चीस में से अगर ग्यारह घटाएंगे तो बेच कितने का रहा, एसपी कितने का है, तो पांच में से चार, पांच में से एक गया चार बचा, दो में से एक गया एक बचा, एक सौ चौदह बचा। सीपी यहाँ कितना है, तो आप कहोगे दस हजार है, और यहाँ सीपी क्वेश्चन में कितना है, एक सौ पच्चीस। तो आप एक बात सीधे सीधे समझो, दस हजार रुपए की वस्तु है और यहाँ सीपी कितना है, एक सौ पच्चीस है, और गुणा कितने का, कितने का मूल्य निकालना, एसपी निकालना, एक सौ चौदह का निकालना। पच्चीस से काटो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको सौ होता है। पांच से फिर काटो पांच अट्ठे चालीस, अस्सी हो गया। अब गुणा कर दो जरा, एक तो जीरो आ जाएगा, आठ चौको बत्तीस का दो तीन, आठ एकम आठ तीन ग्यारह का एक, एक बचा आठ एकम आठ एक नौ, इक्यानवे बीस रुपए आ गया, नौ हजार एक सौ बीस रुपए ऑप्शन नंबर। ठीक है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, बहुत कुछ कठिन नहीं है, बस ध्यान से समझते चलना। कपिल और अवतार ने किसी व्यापार में क्रमशः तेरह सौ और चौदह सौ रुपए लगाए। कितने कितने रुपए लगाए? एक ने लगाया तेरह सौ रुपए, कपिल है, और कौन है, अवतार है। कपिल ने लगाया था तेरह सौ रुपए लगाया, और इसने कितना लगाया, चौदह सौ रुपए लगाया। यदि वर्ष के अंत में छह सौ पचहत्तर रुपए का लाभ हुआ, यहां भी लाभ हो रहा है, तो देखो ये तो उसने पूंजी लगाई, ये इन्वेस्टमेंट रहा उनका। समय कितने का रहा, तो समय कहोगे एक वर्ष का रहा, एक यहाँ एक यहाँ। जो लाभ का बंटवारा करते हैं हमेशा याद रखना पूंजी और समय के गुणनफल के अनुपात में करते हैं। तो भैया दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, लाभ का अनुपात तेरह और चौदह करेंगे, टोटल लाभ छह सौ पचहत्तर है, इसको जोड़ो चार तीन कितना हुआ सात, एक एक कितना हुआ दो, सत्ताईस बराबर उन्होंने कितना लिखा है छह सौ पचहत्तर लिखा है। तो ठीक है, पूछा किसका लाभ है, कपिल का लाभ पूछा है, तेरह की वैल्यू निकालनी। तो आप क्या करो, नौ से काट दो, छह सात छह तेरह पाँच अठारह, नौ से काटो नौ तय सत्ताईस होता है, नौ से काटो नौ सत्ते तिरसठ होता है, तिरसठ के बाद चार नौ अपना पैंतालीस, तीन से फिर काट दो पच्चीस तय पचहत्तर होता है, एक की वैल्यू कितने के बराबर पच्चीस की, इसका लाभ पूछा है तो तेरह का गुणा पच्चीस में करेंगे, तेरह पच्चीस पैंसठ का पाँच होता है, छः तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, तीन सौ पच्चीस रुपये आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीन सौ पच्चीस रुपये, ऑप्शन बी। दो हज़ार नौ में ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, याद रखना। ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर है, सन आपका लिखा है, आप चेक कर सकते हैं नेट पे वगैरह पे पीछे भी। चीनी का भाव चालीस परसेंट बढ़ जाने के कारण कोई परिवार चीनी का उपभोग कितने परसेंट कम कर दे ताकि खर्च ना बढ़े। अच्छा, चीनी का भाव कितना परसेंट बढ़ रहा है, तो आप कहोगे चालीस परसेंट बढ़ रहा है। इसे पार्ट में बदलेंगे तो चालीस बटे सौ लिखते हैं। क्या लिखते हैं, चालीस बटे सौ। बीस से काटो बीस दूनी चालीस, बीस पाँच सौ। बढ़ रहा है, पाँच था तो पाँच से कितना हो गया, सात हो गया। ये प्रारंभिक भाव था और ये नया भाव, ठीक है, क्लियर। ये चीनी का भाव आ गया।
ये रेट है, ये क्या है रेट। वो कह रहा मात्रा में कितनी परसेंट की कमी कर दें, हमें पता नहीं है कि मात्रा में कितने परसेंट की कमी कर दें, लेकिन वो कह रहा खर्च पर कोई प्रभाव ना पड़े। खर्च पहले भी एक था तो अभी भी एक, खर्च कितना रहे, एक रहे। अच्छा एक और एक वैल्यू लाना है, मेरी बात सुनना जरा, इन दोनों का गुणा एक आना चाहिए और इन दोनों का गुणा एक आना चाहिए। तो कैसे आ सकता है, अगर मैं यहाँ सात लिखूं तो सात से सात कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पांच लिखूं तो पांच से पांच कैंसिल हो जाएगा, दोनों तरफ एक एक बचेगा। तो मात्रा सात से उन्होंने कितनी कर दी, पांच, मात्रा कितनी कम कर दी, दो कम कर दी, कहां से कम कर दी, सात से, दो बटे सात गुणा सौ, एक बटे सात होता है चौदह सही दो बटे सात, दो बटे सात हो जाएगा अट्ठाईस सही चार बटे सात परसेंट, यही ऑप्शन। या तो अपना काट पीट लेना, वही परसेंट में आंसर आ जाएगा। चलो सेवंथ नंबर पे चलते हैं, ये भी ये 2018 में आया था, यूपी कांस्टेबल 2018 में। पंद्रह परसेंट के लाभ और नौ परसेंट के हानि का अंतर, भैया लाभ जो होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है पंद्रह परसेंट का, हानि हमेशा निगेटिव होती नौ परसेंट का। अगर अंतर निकालें, डिफरेंस निकालें, तो अंतर की कहानी समझना, दोनों सेम साइन वाले होते तब तो घटाए जाते हैं, लेकिन दोनों अपोजिट साइन वाले होते जोड़ दिए जाते हैं। पंद्रह और नौ जोड़ोगे तो पंद्रह नौ जोड़ने पे कितना आएगा, तो कहोगे नौ पाँच चौदह, चौबीस परसेंट। चौबीस परसेंट की वैल्यू उन्होंने कितनी दे रखी, सेवन सिक्स एट दे रखी। अच्छा इसको हम छह से काट रहे हैं, छह चौको चौबीस, छह से काटो छह एकम छह, एक बचा छह दूनी बारह, चार बचा छह से आठ छंग अड़तालीस, आठ आ गया। चार से काटो चार तीन बारह, चार दूनी आठ, एक परसेंट की वैल्यू आई कितनी, तो आप कहोगे बत्तीस आ गई। एक परसेंट की वैल्यू बत्तीस आ गई। उस वस्तु का लागत मूल्य पूछा है, लागत मूल्य हमेशा और हमेशा सौ परसेंट होता है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, तो लागत मूल्य कितना हो जाएगा बत्तीस सौ, बस एक लाइन में हमारा आंसर आ जाएगा बत्तीस सौ ठीक है, बात आई समझ में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किसी वस्तु पर तेईस परसेंट का लाभ और नौ परसेंट की हानि, वही क्वेश्चन है, ये सेम पंद्रह परसेंट का लाभ और नौ परसेंट की हानि थी, यहाँ तेईस परसेंट का लाभ और नौ परसेंट की हानि, क्या करेंगे, प्लस का तेईस परसेंट करेंगे, नौ परसेंट की हानि माइनस का नौ परसेंट कर देंगे। ठीक है, ये भी 2018 में आया था, वो मॉर्निंग शिफ्ट में था, ये इवनिंग शिफ्ट में, सेम क्वेश्चन आ गए थे। इन दोनों का अंतर बताओ, तो अंतर एक प्लस का एक माइनस का जुड़ जाएगा, नौ तीन बारह बत्तीस परसेंट, बत्तीस परसेंट बराबर कितना दिया, तो कहोगे नौ सौ अट्ठाईस दिया। आठ से काटो आठ चौको बत्तीस, आठ एकम आठ, एक बचा, फिर आठ एकम आठ चार बचा, आठ छंग अड़तालीस, चार से फिर काट दो एक परसेंट की वैल्यू आ जाएगी, चार दूनी आठ तीन बचा, चार नमाई छत्तीस, सौ परसेंट की वैल्यू पूछी जाए तो कितनी हो जाएगी, तो आप कहोगे उनतीस सौ हो जाएगी, उनतीस सौ सी। सेम क्वेश्चन था। नौ नंबर पे देखिए, सुविक को एक सौ अट्ठानवे रुपए में एक वस्तु को बेचने पर बारह परसेंट की हानि होती। भैया बारह परसेंट की हानि होती अर्थात वो बेचता कितने की है, तो सौ में से बारह घटा देंगे तो अट्ठासी परसेंट की तो बेच रहा है, ये उसका पहला एसपी।
हानि सौ में घटाते हैं, लाभ को सौ में जोड़ते हैं। बारह परसेंट की हानि अट्ठासी परसेंट बराबर कितना दिया है? एक सौ अट्ठानवे दिया। एक परसेंट बराबर अगर निकालना चाहें तो हम क्या करेंगे, आप कहोगे एक सौ अट्ठानवे और बटे में कितना लिख देंगे, अट्ठासी लिख देंगे। कितना लिख देंगे, एट्टी एट। क्लियर। अब अगर सीपी पूछा जाता तो सौ परसेंट लिख देते, लेकिन आगे पूछा आठ परसेंट का लाभ, आठ परसेंट का लाभ मतलब कितने की वैल्यू पूछी है, एक सौ आठ परसेंट की पूछी। सीपी पूछता, लागत मूल्य पूछता तो सौ परसेंट होता, लेकिन आठ परसेंट के लाभ पे बेच रहा है तो एक सौ आठ परसेंट। वन नाइनटी एट अपॉन में कितना लिखेंगे, एट्टी एट लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे एक सौ आठ का। वैसे ये कैलकुलेशन आप स्वयं कर सकते हैं, जो भी आंसर है आप काटना चाहते हैं तो चलो मैं इसे काट देता हूँ। चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, चार से काटेंगे अगर तो चार दूनी आठ आ जाएगा, दो बचेगा, चार सत्ते अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। ग्यारह से काटो, ग्यारह दूनी बाईस आता है, और या ग्यारह से या आठ से कट जाएगा, नहीं नौ से, नौ दूनी अठारह काट, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, देखो सीधे सीधे काट रहा है, नौ दूनी अठारह काट, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, तो ये कितने बार आ जाएगा, दो, सत्ताईस दूनी कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे चौवन हो जाएगा, कितना आ जाएगा, सत्ताईस दूनी चौवन आंसर आएगा, चार दूनी आठ चौवन आंसर आएगा, यहाँ गलत आंसर, एक चौवन कर लो फिफ्टी, ठीक है, देख लेना कैलकुलेशन। दो से आया, चार से काटा, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ बाईस आया, चार दूनी आठ दो, चार सत्ते अट्ठाईस, बाईस, नौ दू, नौ दूनी, अरे यार गलत मैं ही कर रहा हूँ, नौ बार जाएगा, नौ दूनी नौ बार जाएगा, कितने बार, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, नौ, तो सत्ताईस का गुणा नौ में करें, नौ सत्ते तिरसठ का क्या पूछा क्या है, आठ परसेंट का लाभ कितना बढ़ाना चाहिए, ठीक है, नौ सत्ते तिरसठ का तीन, छः बचा, कितना बचा छः, नौ दूनी अठारह, अठारह छः चौबीस, ये दो सौ तैंतालीस आ गया। अच्छा पहले कितने में बेच रहा था, एक सौ अट्ठानवे, अभी कितने में, अगर ये पूछता कितने में बेचेगा तो दो सौ तैंतालीस हो जाता, लेकिन अगर आपसे पूछ रहा है कि कितने बढ़ाना चाहिए तो दो सौ तैंतालीस में हम सीधे सीधे एक सौ अट्ठानवे को माइनस कर देंगे, तेरह में से आठ गया तो आठ पाँच बचा, यहाँ बचा तीन, फिर तेरह में से नौ गया चार बचा, पैंतालीस रुपये। कितना बढ़ाना चाहिए, पैंतालीस रुपये, आंसर नंबर बढ़ाना चाहिए। अगर पूछता कितने में बेचता तो दो सौ तैंतालीस। हिरिन ने मास्क की बिक्री तीन सौ आठ रुपए में की और उसे बारह परसेंट की हानि हुई। भैया बारह परसेंट की हानि हुई तो मतलब अट्ठासी परसेंट। ये भी देखो, ये भी आया था यूपी कांस्टेबल दो हज़ार अठारह में, वो मॉर्निंग की शिफ्ट में था, एक ये इवनिंग की, मॉर्निंग इवनिंग में लगभग एक जैसे क्वेश्चन आए, ठीक है, बहुत मिलते जुलते। हिरिन ने मास्क की बिक्री तीन सौ आठ रुपए में की तो एक परसेंट बराबर कितना कर दोगे, तीन सौ आठ और बटे में कितना लिखेंगे, एट्टी एट लिखेंगे। फिर बोला यदि उसे दस परसेंट का लाभ कमाना है, दस परसेंट का लाभ कमाना तो एक सौ दस परसेंट की बताओ, तीन सौ आठ लिखेंगे, बटे में लिखेंगे एट्टी एट और गुणा कितने कर देंगे एक सौ दस का, ग्यारह दशामन एक सौ दस होता है, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है, ठीक। आठ से इसको काटो, आठ आठ दो, आठ तिरका चौबीस, बचा कितना चौबीस के बाद में छः बचेगा, आठ से नहीं कटेगा तो कोई बात नहीं, चार से काटो, चार दूनी आठ, चार से काटो चार सत्ते अट्ठाईस, दो बचा, चार सत्ते अट्ठाईस, फिर ये दो से काट दो ये पाँच आ जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच तीन, पाँच सत्ते पैंतीस तीन अड़तीस। अगर ये पूछेगा कितने रुपए में बेचे तो तीन सौ पचासी, और कितना बढ़ाएगा तो तीन सौ पचासी से तीन सौ आठ घटा देंगे। वो बोलो, बोला है कितने रुपए में बिक्री करें तो तीन सौ पचासी अंक। पिछले में बोला था कितने रुपए अधिक लें, और इसमें सीधे सीधे रुपए पूछे। अगला क्वेश्चन देखिए, रमेश एक वस्तु चार सौ चौंतीस रुपए में बेचकर चौबीस परसेंट का लाभ कमाता है। चौबीस परसेंट का लाभ कमा रहा है तो एक सौ चौबीस परसेंट की वैल्यू हो गई चार सौ चौंतीस। कितनी होगी? चार सौ चौंतीस। रमेश ने वह वस्तु उस कितने कीमत पे खरीदी, मतलब आपका सीपी पूछा है, एक परसेंट बराबर कितना लिखोगे तो चार सौ चौंतीस और बटे लिखोगे एक सौ चौबीस। हमसे सीपी पूछा और सीपी हमेशा कितना परसेंट होता है? सौ परसेंट। चार सौ चौंतीस और बटे में एक सौ चौबीस और गुणा कितना करोगे? सौ। ये भी दो हज़ार अठारह में ही क्वेश्चन आया था। चार से काटो चार तई बारह होता है, चार एकम चार होता है, चार से काटो ये पच्चीस आता है। इकतीस से इसको कट करना है, कितने बार जाएगा? देखो इकतीस से कट करो, इकतीस एकम इकतीस होता है, इकतीस के बाद बचा कितना? तो आप कहोगे बारह बचा, एक सौ चौबीस हो गया। तो इकतीस चौको एक सौ चौबीस होता है, चौदह पच्चीस चौको सौ का जीरो, दस बचा पच्चीस पच्चीस दस पैंतीस, तीन सौ पचास आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर। डिट्टो वही क्वेश्चन है, उसमें अभी तक लाभ पूछा था, इस बार इतने कितने परसेंट, इतने परसेंट लाभ पे बेचा जाए, इस बार सीपी पूछा, सीपी सौ परसेंट रिवाइज हो जाएगा तुम लोगों का। इसमें किसी वस्तु का छह सौ तिरानवे रुपए में बेचने पर स्मृति को छब्बीस परसेंट का लाभ होता है। फिर से वही एक सौ छब्बीस परसेंट की जो वैल्यू है वो कितनी दे रखी है? छह सौ तिरानवे दे रखी। कितनी दे रखी? छह सौ तिरानवे दे रखी। ठीक है, अच्छी बात। फिर बोला है स्मृति ने उसे कितने रुपए में खरीदी, एक परसेंट की वैल्यू कितना लिखोगे तो आप लिखोगे छह सौ तिरानवे और बटे में एक सौ छब्बीस। आपसे खरीदी ही पूछा है, सीपी पूछा है तो सीपी सौ परसेंट होता है। सिक्स नाइन थ्री अपॉन में वन ट्वेंटी सिक्स और इंटू में हंड्रेड कर लेंगे, जो भी आंसर आएगा वो आंसर आप खुद निकालेंगे स्वयं से। एक दुकानदार ने अपना सामान क्रय मूल्य से 20 परसेंट अधिक अंकित किया। ये अंकित मूल्य वाली बात आ गई। अंकित मूल्य का मतलब डिस्काउंट का क्वेश्चन आ गया। 12 क्वेश्चन 2018 तक आए। इस वाले पेपर के मैं अभी नहीं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि इस वाले पेपर में तो हाल ही फिलहाल में आपने पेपर ही दिया है, वो आपने खुद ही प्रैक्टिस कर ली होगी। इन क्वेश्चन को कराने के बाद आज की क्लास के बाद एक क्लास में और लूंगा, लगभग 50 क्वेश्चन की होगी वो क्लास, उसमें यूपीएसआई के जो 2021 में पेपर हुआ है उसके क्वेश्चन होंगे। ठीक है, चलो फिलहाल में डिस्काउंट की दो बातें और हैं, उनको पहले डिस्काउंट को समझ लेते हैं। जरा देखो डिस्काउंट की बात हम तुम्हें दो ही तीन बातें बता रहे हैं। पहली बात तो ये कि डिस्काउंट की प्रकृति निगेटिव होती है। डिस्काउंट कैसा होता है? निगेटिव होता है। दूसरी बात ये कि अगर हमें एसपी निकालना है तो हमेशा याद रखना सौ परसेंट में हम डिस्काउंट को क्या करेंगे, घटाएंगे। क्लियर बात। तीसरी बात एक और समझना, ये दूसरी बात होगी। तीसरी बात ये समझना कि मार्केट प्राइस जो होता है वो हमेशा और हमेशा कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होता है। चौथी बात ये समझना कि प्रॉफिट जो होता है वो सौ परसेंट में ऐड करते हैं। सौ परसेंट में प्रॉफिट को तो ऐड करते हैं, सौ परसेंट में लॉस को माइनस करते हैं और सौ परसेंट में डिस्काउंट को भी माइनस करते हैं। बस ये तीन बातें आपने समझ ली, आपकी नैया पार। इतने से ही पूरा डिस्काउंट लग जाएगा। दूसरी बात एक और होती है, एमपी लिखा है, इनटू में लिखते हैं हंड्रेड माइनस का डिस्काउंट और बटे में हंड्रेड लिखते हैं। जितने बार डिस्काउंट दिए जाएं, एक डिस्काउंट हो तो एक बार, दो हो तो दो बार, तीन हो तो तीन बार, और ये हमेशा एसपी के बाद, बस इससे बाहर कुछ नहीं आएगा आपका डिस्काउंट में। जैसे देखो क्या बोला है, एक दुकानदार अपने सामान को क्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक रखता है, क्रय मूल्य कितना होगा तो आप कहोगे सौ होगा, तो इसका मार्केट प्राइस जो होगा एमपी होगा, वो कितना उसने बीस परसेंट बढ़ा के रखा, मतलब कितना रख दिया एक सौ बीस। फिर अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट देता है, इसी पे उसने दस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, एक सौ बीस का दस परसेंट, एक सौ बीस गुणा दस बटे सौ बारह आएगा, बारह का डिस्काउंट देगा, एक सौ आठ का बेचेगा। क्योंकि डिस्काउंट घटाते हैं तो एसपी आता है, खरीदा सौ का बेचा एक सौ आठ का, लाभ कितने का है, तो आप कहोगे लाभ आठ का। लाभ कितने का है, आठ परसेंट का लाभ हो जाएगा, तो बस ये आठ परसेंट आंसर हो जाएगा। क्लियर, एक लाइन में हमने क्वेश्चन लगा दिया। अगला देखो, एक दुकानदार किसी वस्तु को अंकित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट देता है, बीस परसेंट की छूट देता है मतलब बेचता अस्सी परसेंट का, फिर भी उसे बीस परसेंट का लाभ होता है, बीस परसेंट का लाभ होता है अर्थात एक सौ परसेंट। कम वाला सीपी होता है और ज्यादा वाला एमपी। अगर हम बीस से काटते हैं, बीस चौको अस्सी, बीस छंग एक सौ बीस होता है, ठीक है, या चालीस से सीधे सीधे काट दो, चालीस दूनी अस्सी, चालीस तय एक सौ बीस। सीपी दो रुपए था और एमपी तीन रुपए था, कैसे पता, क्योंकि ज्यादा एमपी होता है और कम सीपी होता है। फिर बोला यदि दुकानदार कोई छूट ना दे, भैया तीन रुपए की चीज है उस पर डिस्काउंट वो कितने रुपए का दे रहा है, जीरो परसेंट का दे रहा है, कह रहा कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तुम दुकान गए, तीन रुपए की चीज है, तुमने डिस्काउंट मांगा, उसने कहा नहीं है, लेना हो लो तीन का, नहीं तो निकल लो, तो बेचेगा कितने का, तीन का, खरीदा दो का, बेचा तीन का, लाभ कितने का है, तो आप कहोगे एक का। परसेंट लाभ की बात करें, लाभ एक का है, बटे में क्रय मूल्य लिखते हैं दो और गुणा कितने करते हैं, सौ का करते हैं, तो पचास परसेंट। बहुत इंपॉर्टेंट डिस्काउंट चैप्टर है, प्रॉफिट लॉस से ज्यादा डिस्काउंट पूछा जाता है, इसलिए बस दस मिनट पंद्रह मिनट की बात है, तसल्ली के साथ पढ़ लो, दस पंद्रह मिनट में पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हो जाएंगे। फिर एक क्लास और आपकी लूंगा मैं। एक दुकानदार एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य पर का तीन बटे चार भाग अंकित करता है। एक दुकानदार किसी वस्तु को उसके क्रय मूल्य का तीन बटे चार भाग अंकित करता है, मतलब अगर सीपी कितना था, चार था, ठीक है, तो उसने अंकित कितना किया, तो अंकित किया तीन, ठीक है। वह अंकित मूल्य पर चालीस परसेंट का लाभ लेकर उस वस्तु को बेचता है। भैया तीस और चालीस कर सकते हैं इसको, जब तीन चार कर सकते हैं। अब उसने इसको बेचा, जब बेचा तो लाभ लिया कितने परसेंट का, चालीस परसेंट का, तो तीस का चालीस परसेंट निकालो जरा कितना होता है, तो तीस का चालीस परसेंट बारह होता है, बारह लाभ लिया तो बेचा कितने का, तीस में बारह जोड़ो तो बयालीस का।
खरीदा कितने का था? चालीस का। उस पर लिखा कितना? तीस। और बोला लाभ लेंगे हम चालीस परसेंट, तो बेचा कितने का? बयालीस का। कितने परसेंट की लाभ हुई? चालीस का खरीद के बयालीस का बेच रहा है, लाभ कितने का है? दो का। परसेंट लाभ की बात कह रहे हैं तो लिखोगे दो बटे सीपी कितना है? चालीस गुणा सौ का लिखेंगे, दो से काटोगे बीस और बीस पाँच सौ परसेंट होता है, पाँच परसेंट का लाभ। क्लियर? अब देखो पाँच परसेंट का लाभ हानि दोनों को दिए। दो हज़ार नौ में आया था ये क्वेश्चन, आसान है तभी। एक खिलौने का अंकित मूल्य अठारह सौ रुपए, बढ़िया बात है। अंकित मूल्य उन्होंने मार्केट प्राइस कितना दे रखा है, तो आप कहोगे अठारह सौ रुपए दे रखा है। क्लियर बात? बीस, इस बिक्री के दौरान बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो छूट देता है। अठारह सौ रुपए था, पहले बीस परसेंट की छूट दिया तो कितने में बेचा? अस्सी बटे सौ। हमने भी कॉन्सेप्ट बताया था, सौ से घटा देंगे। फिर पंद्रह परसेंट की छूट दिया तो कितने का बेचा, तो आप कहोगे पचासी बटे सौ। तो बेचा कितने में, बस यही एसपी बताना है। सौ से देखो दो जीरो निकल गए, एक जीरो से एक जीरो चला जाएगा, पांच से काटोगे दो आएगा, पांच से काटोगे ये सत्रह आ जाएगा, फिर दो से काटोगे ये कितना आ जाएगा? चार आ जाएगा। अठारह चौको कितना होता है? बहत्तर होता है। बहत्तर में गुणा करोगे कितने का? सत्रह का। सत्रह दूनी चौंतीस का चार, चार वाला एक ही ऑप्शन है, बाकी हमें गुणा करने की जरूरत नहीं, वरना गुणा करोगे तो बारह सौ चौबीस आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किसी खिलौने का अंकित मूल्य इक्कीस सौ रुपए, अंकित मूल्य मार्केट प्राइस कितना दे रखा है, तो आप कहोगे इक्कीस रुपए, और छूट दे रहा है बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की। बीस का देगा तो अस्सी बटे सौ, पंद्रह की देगा तो पचासी बटे सौ। ये तुम्हारा किसके बराबर आ जाएगा? सेलिंग प्राइस के बराबर। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, वही लैंग्वेज आ गई क्या? नहीं, अच्छा अठारह सौ था, इसमें इक्कीस सौ था। वो मॉर्निंग में आया होगा, ये इवनिंग में। अठारह में ये बहुत हुआ है, दो हज़ार अठारह में एक जैसा क्वेश्चन मॉर्निंग में आया वैसा ही क्वेश्चन इवनिंग में पूछा है उन्होंने। अब देखो पांच से काटो ये दो आएगा, पांच से काटो सत्रह आ जाएगा, दो से काटोगे चार आ जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ, है ना। या ऐसे कर लो, सत्रह चौको कितना होता है, आप कहोगे अड़सठ होता है, अड़सठ में गुणा कर लो इक्कीस का, इक्कीस अट्ठे कितना होता है, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, एक सौ अड़सठ होता है, सोलह एलसीएम आ गया। इक्कीस का गुणा छह में करोगे तो छह एकम छह, छह दूनी बारह, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस में सोलह और जोड़ दोगे। पहली बात तो आठ वाला ऑप्शन देखो, इसके आगे लगाने की जरूरत नहीं थी, एक आठ एकम आठ, आठ वाला ऑप्शन एक ही है, हमें लगाने की गुणा करने की आवश्यकता ही नहीं थी। अब ये देख लो एग्जाम का क्वेश्चन है, वही मिल रहा है, यूनिट डिजिट से मिल रहा है तो हम लगा दे रहे हैं। एक खिलौने का रियायती मूल्य कितना है, चौदह सौ सत्तर। यदि सोलह परसेंट की छूट है तो खिलौने का अंकित मूल्य पूछा गया। इस बार अंकित मूल्य हमें पता नहीं, अंकित मूल्य नहीं पता है, और छूट कितने की, सोलह परसेंट की, सोलह परसेंट है तो बेचा कितने में होगा, चौरासी, और बराबर कितने का है, चौदह सौ सत्तर। क्लियर? अब इसको देखो जरा कट, कट करके देखो कितने से कट कट करोगे, आ, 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 चार से हो जाएगा, चार दूनी आठ, चार एकम चार, और इसको चार से कट कर दोगे पच्चीस आ जाएगा।
अभी देखो सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात बार जाएगा, तो सीधे सीधे मार्केट प्राइस आ गया सत्तर और गुणा में पच्चीस, पच्चीस पच्चीस का गुणा सत्तर में पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर होता है, एक जीरो सत्रह सौ पचास, देखो पचासी की ऑप्शन। ये मतलब 2018 में ये भी क्वेश्चन आया था, ये प्रीवियस ईयर है, ये कांस्टेबल के ही एग्जाम के हैं, इसलिए आसान है। कल मैं यूपीएसआई का कराऊंगा तो थोड़ा सा लेवल उसका बड़ा होगा। सात सौ पचास रुपए अंकित मूल्य वाले, अंकित मूल्य मार्केट प्राइस उन्होंने कितना दे रखा है, पहले से दे रखा है सात सौ पचास, और उसको बेचा कितने में, सेलिंग प्राइस दे रखी छह सौ साठ। तो पूछा है कितने परसेंट का डिस्काउंट दिया, तो भैया कितने कम में बेच रहा है, तो नब्बे रुपए कम में बेच रहा है। कितने कम में बेच रहा है, नब्बे। कहाँ से, सात सौ पचास से ही तो डिस्काउंट दिया है, क्योंकि डिस्काउंट हमेशा मार्केट प्राइस में दिया। जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, तीन से काटोगे तीन आएगा, तीन से काटोगे पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस चौको सौ होता है, चार तीन बारह, बारह परसेंट का डिस्काउंट कितने का दिया? आसान बिल्कुल क्वेश्चन था। कलम के सेट को अंकित मूल्य पर पंद्रह परसेंट की छूट, कलम के सेट को पंद्रह परसेंट की छूट प्राप्त करने पर खरीदार को सत्रह सौ इक्यावन रुपए कीमत चुकन, चुकानी पड़ी। मार्केट प्राइस पता नहीं है, पंद्रह परसेंट की छूट दिया तो पचासी बटे सौ हो गया, और बराबर में कितना है सत्रह सौ इक्यावन। क्लियर बात। अभी सत्रह से काटना चाहो, सत्रह अपना पचासी, सत्रह से काटो सत्रह एकम सत्रह, जीरो सत्रह तय इक्यावन, पाँच से फिर काट दो ये बीस आ जाएगा, बीस का गुणा करोगे तो बीस तय साठ हो जाएगा, बीस एकम बीस हो जाएगा, दो हजार साठ, दो हजार साठ कहाँ, सी नंबर ऑप्शन। ठीक है, एक दो क्वेश्चन और बचे होंगे जो आए हैं दो हज़ार अठारह में, ये भी आया था। कांस्टेबल में डिस्काउंट और प्रॉफिट लॉस का जरूर एक क्वेश्चन आता है। आप ऐसे मानो कि दो नंबर आपका बिल्कुल कंफर्म है, एक या दो क्वेश्चन जरूर आता है, तो दो या चार नंबर का खेल है पूरा। बारह परसेंट की छूट देने के बाद एक खिलौना एक सौ बत्तीस रुपए में बेचा गया, तो भैया मार्केट प्राइस हमें पता नहीं है, बारह परसेंट की छूट है तो बचा कितना अट्ठासी, और बेचा कितने में गया तो एक सौ बत्तीस में। सबसे पहले चार से काटो ये बाईस आएगा, चार से काटो ये पच्चीस आ जाएगा। अब बाईस से क्या ये दो देखो कटेगा, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, एक तेरह, बाईस छक्का एक सौ बत्तीस होता है, पच्चीस छक्का कितना होता है डेढ़ सौ होता है। तो मार्केट प्राइस पता चल गया कितना हो गया डेढ़। बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, एक एक लाइन, ठीक है, एक एक लाइन में आप इनको कर सकते हो। अगला क्या लिखा हुआ है, चौदह परसेंट की छूट पर एक खिलौने की बिक्री दो सौ पंद्रह रुपए की गई। तो भैया मार्केट प्राइस पता नहीं है, चौदह परसेंट की छूट है तो बचा कितना छियासी। डिस्काउंट को हमेशा सौ में घटाते हैं, और बिक्री की कितने में गई दो सौ पंद्रह रुपए में। हमने कॉन्सेप्ट बताया था, एमपी गुणा डिस्काउंट माइनस सौ माइनस डिस्काउंट बटे सौ लिखना है। अब इसको हम कितने से काटना चाहें, दो तीन, देखो सबसे पहले दो से काटो, दो चौको आठ, दो तीन छः तैतालीस आया, और दो से काटो, दो से काटोगे पचास आ जाएगा। अब ये देखो कट रहा है, तीन दूनी छः, तीन चौको बारह, तेईस से तो कट नहीं रहा है, चालीस से कटेगा यार, ऐसा तो नहीं हो सकता।
आठ सात आठ बार भी नहीं जाएगा, आठ तरीका चौबीस होता, दो सौ सोलह, दो सौ पंद्रह लिखा है, कितना लिखा है? दो सौ पंद्रह, तभी मैं कहूँ पाँच बार जाएगा, पाँच तय पंद्रह, पाँच चौको बीस एक इक्कीस, ये पाँच बार जाएगा, मैं गलत लिख गया था। तो मार्केट प्राइस कितनी आ जाएगी? पचास गुणा पाँच, तो पचास पचम पच्चीस, दो सौ पचास आ जाएगा। दो सौ पचास कौन सा हो गया? ये टोटल बाईस क्वेश्चन थे हमारे, जो बाईस क्वेश्चन थे ये हमारे यूपी कांस्टेबल में प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट के आए हुए थे। अभी मैंने यूपी कांस्टेबल का करा दिया, ये एक क्लास बढ़िया से आप देख लीजिए, ये आसान क्वेश्चन है। अब इसके बाद हम आपको कराएँगे वो यूपी एसआई में जो आए हुए क्वेश्चन थे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको बढ़िया से समझ में आया होगा। बाकी लाइव क्लास हमारी जो प्रैक्टिस सेशन चल रहा है वो डेली साढ़े आठ बजे शाम को चल रहा है, उसमें पूरे टॉपिक का, पूरे टॉपिक का जितने भी टॉपिक हैं सबके रहते हैं। टॉपिक वाइज मैं रिकॉर्ड क्लासेस तो मैं दे दूंगा, और संडे स्पेशल आपको मेरा मेंसुरेशन आपको मिली, संडे स्पेशल में मेंसुरेशन मिलेगी। शाम को मैराथन को हर संडे एक बड़ी क्लास में मैराथन लूंगा और डेली शाम को साढ़े आठ बजे प्रैक्टिस कराऊंगा, टॉपिक वाइज ऐसे पढ़ाता रहूंगा यूपी कांस्टेबल का और यूपीएसआई का प्रीवियस ईयर का। तो उम्मीद करता हूँ समझ आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।